नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन को जो है वो डिटेल से डिस्कस करेंगे ताकि आपको जो है आपके आने वाले एग्जाम में जो है वो हेल्प मिल सके, जैसे कि पहले भी जो है वो मिलती रही है। हर एक एग्जाम, हर एक क्वेश्चन जो है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और जहाँ पर भी HP GK पूछी जाएगी डेफिनेटली जो है ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं पर लिंक होंगे, जैसे कि पहले भी जो है वो होते रहे हैं। अभी हम क्वेश्चन नंबर वन से जो है वो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन को देखेंगे, ये मिंजर से रिलेटेड है, जो मिंजर मेला चंबा में होता है उससे रिलेटेड है और तीसरा दिन है आज, लगातार हम इसी के क्वेश्चंस मिंजर से रिलेटेड जो है वो अलग अलग जान रहे हैं। बोलते हैं which one of the following does not consist Minjar offering to river Ravi. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से किसमें रावी नदी को मिंजर भेंट शामिल नहीं है। जो रावी नदी में देखो मिंजर बहाया जाता है ना, उसमें कौन सी चीज़ इनमें से भेंट नहीं है। आपके पास अलग अलग ऑप्शन जो हैं वो दी गई हैं। पता होना चाहिए कि जब मिंजर मेला जो है वो होता है तो उस दौरान जो है वो मिंजर रावी नदी में बहाया जाता है। चंबा, चंबा का जो शहर है ना, चंबा शहर, वो रावी नदी के किनारे स्थित है और मिंजर वहीं पर जो है वो बहाया जाता है। तो उसमें कोकोनट होता है, सीजनल कोई भी फ्रूट होगा वो भी इसमें होता है, एक कॉइन यहाँ पर होता है और राइस यहाँ पर नहीं होते। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अब चलो राइस यहाँ पर नहीं होते, क्वेश्चन देखिए कि क्या क्या होता है इसमें। देखिए पहले तो राजा हुआ करते थे जो मिंजर जो था वो बहाया करते थे, परंतु अब जो है अब चीफ गेस्ट के रूप में जो है वो मुख्यमंत्री आ जाते हैं, राज्यपाल आ जाते हैं, जिसको भी बुलाया जाए वो जो है वो आते हैं शेड्यूल के अकॉर्डिंग और वही जो है ये ऑफ़र करते हैं। तो क्या क्या ऑफ़र होता है, एक कोकोनट होता है, एक रुपी होता है, कॉइन आप कह सकते हैं, सीजनल फ्रूट जो है वो होता है और मिंजर को जो है वो टाई किया जाता है, बांधा जाता है रेड पीस ऑफ क्लोथ में, जिसको लुहान भी कहते हैं। तो इस तरह से उसको रावी नदी में जो है वो ऑफर कर दिया जाता है, रावी नदी में जो है वो बहा दिया जाता है। ये आपने सारा यहाँ से डाटा याद रखना है। Second Sunday of Sawan month को जो है ये मिंजर का मेला शुरू होता है, सात दिनों तक ये मिंजर का मेला चलता है। क्वेश्चन पूछने वाला क्या पूछ सकता है कि जैसे आपके पास मैच करने के लिए दे देगा कि जो बिलासपुर की नलवाड़ी है वो कौन सी नदी के किनारे लगती है, मिंजर मेला जो है वो कौन सी नदी के किनारे जो है वो लगता है। तो बिलासपुर की नलवाड़ी सतलुज नदी के किनारे लगती है और मिंजर का मेला जो है, मिंजर मेला जो है वो रावी नदी के किनारे जो है वो लगता है। चंबा में जो है वो चेनाब नदी भी बहती है, उसको लेकर कंफ्यूज ना हो, वो दूसरी साइड से होकर चली जाती है। तो ये आपने यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखने हैं कि चंबा मिंजर में जो है वो क्या क्या होता है, किस तरह से बहाया जाता है, कौन बहाता है। अगला क्वेश्चन जो है वो देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोलते हैं according to B N Saraswati, बोलते हैं 1977 the Brahmins settled in a region north of Vindhyas are called. तो बोलते हैं कि बी एन सरस्वती 1977 के अनुसार जो है वो विंध्य के उत्तर के क्षेत्रों में ब्राह्मणों को क्या कहा जाता है। तो बी एन सरस्वती के अनुसार जो ब्राह्मण विंध्य पर्वत श्रृंखला जो है उसके नॉर्थ में है, उनको जो है वो क्या कहा जाता है, गॉड उनको कहा जाता है, गॉडाज उनको कहा जाता है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ये भी काफ़ी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट जानकारी है, नया फैक्ट होगा ज़रूर आपके लिए जब भी आप ट्राइब्स के बारे में पढ़ते हैं। अलग अलग कैटेगरीज कास्ट के लोग जो हैं यहाँ पर रहते हैं, जैसे कि गद्दीज हो गया, किन्नर्स हो गया, पंगवाल हो गया, और ब्राह्मण्स भी जो है वो उन्हीं में से एक आते हैं। और आपको पता चल गया कि विंध्यास के नॉर्थ में जो है वो क्या कहा जाता है। अब क्वेश्चन पूछने वाला यहाँ से किस तरह से भी क्वेश्चन जो है वो बना सकता है, किस तरह से भी क्वेश्चन बन सकता है। अब देखो ना, यहाँ पर पता भी है क्या है, यहाँ पर ना गॉड हुए ना, इनको गॉड कहा गया, तो ये भी आगे चलकर डिवाइड हो गए, उसको भी हम जानेंगे। परंतु उससे पहले ये जानिए कि नॉर्थ में क्या कहा जाता था, साउथ में क्या कहा जाता था। बी एन सरस्वती के अनुसार जो है वो ब्राह्मण जो सेटल हुए विंध्यास के नॉर्थ में, उनको जो है वो गॉड कहा गया, और जो साउथ में सेटल हुए उनको द्रविड़ जो था वो कहा गया। ये आपने एक पॉइंट यहाँ से ध्यान रखना है। दूसरा पॉइंट आपने ध्यान रखना है कि गॉड जो हुए ना, ये पंच गॉड हुए, और पंच गॉडों में जो था वो कौन कौन से आए। एक तो गौड़ आए जो कि ओरिजिनल हरियाणा के थे, एक आए कन्या कुब्जा, ये जो था वो कन्नौज के थे, एक आए सरस्वत, ये सरस्वती नदी के किनारे जो था वो सेटल हुए थे, और एक आए मैथिल, मैथिल जो था वो मैथिला जो बिहार में है ना वहाँ पर ये थे, और एक आए उत्कल, उत्कल जो था वो उत्कल उड़ीसा का रीजन है, यहाँ पर जो था ये सेटल हुए। तो ये आपने गौड़ास के बारे में जान लिया कि किस किस तरह से सेटल हुए, कहाँ कहाँ पर सेटल हुए, और पंच गौड़ों में जो था वो कौन कौन आए, कौन आए, गौड़ आ गए, कन्याकुब्ज आ गया, और सरस्वती आ गया, मैथिली आ गया, उत्कला आ गया। ये आपने सारे के सारे ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं which ruler of Suket made his capital at Sundarnagar. तो देखो सुकेत जो है ना, सुकेत की ही तो शाखा है मंडी डिस्ट्रिक्ट प्रेजेंट टाइम में जो है, है ना, तो ये आपको पता होना चाहिए। और सुकेत से ही तो अलग अलग होकर जो था वो सुंदरनगर शहर जो था वो बना था। तो कहते हैं कि सुकेत के किस शासक ने जो था वो जो सुंदरनगर था उसको अपनी राजधानी जो था वो बनाया था। तो ये बनाया गया था कि इसके द्वारा विक्रम सेन के द्वारा। ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब विक्रम सेन ने जो था वो अपनी राजधानी जो था वो यहाँ पर बनाया था। सुकेत रियासत जो है ना ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रियासत है, यहाँ से क्वेश्चन जो है वो पूछ लिए जाते हैं, तो यहाँ से जान लेते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट। और देखो सुंदरनगर जो है ना, सुंदरनगर का पुराना नाम क्या है, बनेड़ जो है वो सुंदरनगर का पुराना नाम है। बनेड़ भी आपने ध्यान रखना है। और आप क्या ध्यान रख सकते हैं सुकेत के बारे में, अब यहाँ से सुकेत रियासत की स्थापना किसने की थी? सुकेत रियासत की स्थापना राजा बीर सेन के द्वारा जो था वो की गई थी। ये आपने ध्यान रखना है कि किसने की थी, राजा बीर सेन ने जो था वो सुकेत की स्थापना की थी। विक्रम सेन यहाँ पर राजा हुए। इसके बाद अलग अलग राजा जो था वो आते रहे। जो इम्पोर्टेंट काम किसके द्वारा किया गया तो कैपिटल जो शिफ्टिंग है ना वो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। जैसे कि सुकेत की कैपिटल जो था वो किसने जो था वो पहले पंगाना में हुआ करती थी ये कैपिटल, तो पंगाना से किसने लोहारा में जो था वो कैपिटल बनाई थी। तो लोहारा में कैपिटल बनाई गई थी राजा मदन सेन के द्वारा। ये ध्यान रखना, शायद एलाइड में या किस एग्जाम में ये पूछा गया है।
फिर लोहारा से भी शिफ्ट कर दी गई और करतारपुर में जो था वो कैपिटल बना दी गई। ये राजा करतार सेन के द्वारा बनाई गई। ये सुकेत के एक राजा थे जिन्होंने ये कैपिटल जो था वो करतारपुर में बनाई थी, लोहारा से शिफ्ट करके। ये आपने ध्यान रखना है। जैसे जैसे जो था वो कैपिटल शिफ्ट होती रही, इंपॉर्टेंट वन हमने डिस्कस कर ली। और सुकेत शहर की अगर बात आती है ना कि सुकेत सुकेत जो सिटी है, बनेड़ जिसका पूरा नाम है, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो इसकी स्थापना गरुड़ सेन के द्वारा जो था वो की गई थी। ये भी आप ध्यान रखें कि गरुड़ सेन ने जो था वो बनेड़ की स्थापना जो था वो की गई थी। प्रेजेंट टाइम में बनेड़ जो है वो सुंदरनगर के नाम से जो है वो जाना जाता है। और गरुड़ सेन की रानी हुआ करती थी, इनके द्वारा सूरज कुंड मंदिर जो था वो यहाँ पर बनवाया गया था। ये भी आपने ध्यान रखना है। और आपने ध्यान रखना है कि सुकेत रियासत जो है ना, इसके अंतिम शासक जो था वो कौन हुए, तो सुकेत रियासत जो है ये इंपॉर्टेंट रियासत है और इसके अंतिम शासक जो था वो कौन हुए, राजा लक्ष्मण सेन जो था वो इसके अंतिम शासक हुए। तो ये सारा डाटा आपने यहाँ से लिख लेना है, नोट कर लेना है, बार बार रिवाइज हम करेंगे इसको आगे भी। आगे बोलते हैं who who built the Sheesh Mahal and Moti Mahal in Nahan in first half of the nineteen century. तो बोलते हैं कि नाहन में शीश महल और मोती महल जो था वो पहली शताब्दी के, उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में जो था वो किसके द्वारा बनवाए गए थे। देखो ये आपने ध्यान रखना है कि नाहन में बनवाए गए ये शीश महल हो गया और शीश महल के अलावा जो था ये मोती महल हो गया और ये बनाए गए किसके द्वारा, जो सिरमौर के शासक हुआ करते थे जिनका नाम था राजा फतेह प्रकाश, उनके द्वारा बनवाए गए। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। राजा फतेह प्रकाश ने जो था ये बनवा दिए। चलो ठीक है कि राजा फतेह प्रकाश ने जो था ये बनवाए। और आपने ध्यान रखना है कि राजा फतेह प्रकाश और और भी जो यहाँ के राजा हुए उनके कार्यकाल के दौरान क्या क्या जो था वो हुआ था। फतेह प्रकाश से ही जो है वो स्टार्ट करते हैं। इन्होंने शीश महल बनवाया, मोती महल जो था वो बनवाया। राजा फतेह प्रकाश ने ही जो था ब्रिटिश सरकार को अपनी वफादारी जो था वो दिखाई थी और इन्होंने जो था वो एंग्लो सिख वॉर जो हुआ था वहाँ पर भी जो था वो ब्रिटिशर्स का साथ जो था वो दिया था फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर में, ये आपने ध्यान रखना है। और फतेह प्रकाश जब माइनर हुआ करते थे, ये छोटे थे, तो यहाँ पर एक एडमिनिस्ट्रेटर जो था वो बनाए गए थे। एडमिनिस्ट्रेटर जो था वो बनाया गया था अजीज उल्ला खान को, ये भी ध्यान रखें। यहीं पर सिरमौर, इसके बाद सिरमौर के राजा राजा शमशेर प्रकाश जो है वो बन जाते हैं। शमशेर प्रकाश के दौरान जो था वो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है, जिसमें ये जो था वो ब्रिटिश सरकार को जो है वो वो सहायता प्रोवाइड करवाते हैं और इनको सात सात तोपों की सलामी भी जो है वो दी जाती है, ये ध्यान रखें। और महाराजा अमर प्रकाश जो हैं वो आते हैं। महाराजा अमर प्रकाश को जो था वो के सी एस आई की उपाधि दी गई थी, क्योंकि इन्होंने जो था वो ब्रिटिश सरकार की फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो था वो सहायता की थी।
और इन्होंने इन, इन्होंने जो था वो महिमा लाइब्रेरी भी जो था वो बनवाई थी, इन्होंने रोड भी जो था वो मेटल करवाए थे और नाहन से काला आम का रोड जो था वो इनके द्वारा ही मेटलिंग जो है वो इसकी करवाई गई है। इनकी जो मृत्यु जो था वो 1933 में हुई थी और ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना में जो था वो इनकी मृत्यु हुई थी, ये भी ध्यान रखें। सिरमौर के जो है वो अंतिम शासक आते हैं राजा या फिर महाराजा राजेंद्र प्रकाश, और महाराजा राजेंद्र प्रकाश जो है 1933 में राजा बने, 1948 तक ये रूल करते रहे। इस तरह से लास्ट में 1948 में 15 अप्रैल 1948 को जो है वो सिरमौर का विलेज जो है वो हिमाचल प्रदेश में हो जाता है। सिरमौर रियासत का बड़ा ही बेसिक क्वेश्चन कि सिरमौर रियासत की स्थापना किसने की थी, तो ये रियासत जो था वो राजा रसालू के द्वारा जो था वो इसकी स्थापना की गई थी। तारीख़ रियासत सिरमौर किताब है, ये किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये रणजौर सिंह के द्वारा जो है वो तारीख़ रियासत सिरमौर किताब जो है वो लिखी गई है। इस किताब के बारे में बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं the Raja Raja of which lineage. Question थोड़ा सा आधा है यहाँ पर लिखा हुआ, यहाँ पर होना था rajas of Chamba belong to, Chamba belong to which lineage. Hindi में पूरा है चंबा के राजा किस वंशावली के थे। तो अगर हम बात करते हैं ना चंबा रियासत की, तो चंबा रियासत जहाँ पर मिंजर मेला मनाया जाता है, यहाँ के जो यहाँ के जो शासक थे ये सूर्यवंशी लीनेज ऑफ राजपूत को जो था वो बिलोंग करते थे। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है, सूर्यवंशी लीनेज ऑफ राजपूत, ये आपने ध्यान रखना है, इसको जो था ये बिलोंग करते थे। राजा मारू के द्वारा जो था वो सिरमौर रियासत की, चंबा रियासत की जो है वो स्थापना की जाती है, ये भी आपको पता होना चाहिए कि किसने जो था वो इस रियासत की जो था वो स्थापना की थी। साथ में आप ध्यान रखें कि यहाँ पर जो अंतिम शासक आते हैं ना, अंतिम नहीं, इसके जो शासक आते हैं जिन्होंने चंबा शहर की स्थापना की, वो राजा साहिल वर्मन के द्वारा जो था वो चंबा शहर की जो था वो स्थापना की गई थी। राजा साहिल वर्मन का नाम इंपॉर्टेंट हो गया। इन्होंने ही जो था वो चंबा को अपनी कैपिटल भी बनाया। तो पूछ लिया जाए ना कि चंबा को कैपिटल किसने बनाया था, तो इन्हीं के द्वारा जो था वो चंबा को कैपिटल बनाया गया था। और भी अलग अलग शासक आए, तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शासक को जो है मैं हाईलाइट कर देता हूँ। कौन से शासक जो था वो मोहम्मद गौरी के जो था वो समकालीन थे चंबा के, तो राजा विजय वर्मन जो था वो मोहम्मद गौरी के समकालीन थे। कौन से राजा ऐसे थे चंबा के जो अकबर के समकालीन थे, तो अकबर के समकालीन जो था वो प्रताप सिंह वर्मन थे। प्रताप सिंह वर्मन जो था वो अकबर के समकालीन थे, ये आपने ध्यान रखना है। आपने ध्यान रखना है कि पृथ्वी सिंह भी जो था वो चंबा के राजा आए, और पृथ्वी सिंह जो था वो शाहजहाँ के साथ इनके काफ़ी अच्छे संबंध जो है वो माने गए, कि काफ़ी अच्छे संबंध जो था वो इन्होंने शाहजहाँ के साथ स्थापित कर रखे थे। चंबा के राजा हुए राजा श्री सिंह। राजा श्री सिंह का कार्यकाल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है। इनके कार्यकाल के दौरान जो है वो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है। ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जो था वो अंग्रेज़ों की सहायता जो है वो करते हैं। लगभग लगभग हिमाचल से जो था वो अंग्रेज़ों को सहायता मिली ही मिली अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में। बुशहर के शासक थे सिर्फ और सिर्फ जिन्होंने सहायता देने से इनकार कर दिया था। और इसी तरह आगे चलकर अगर अगर आप देखेंगे तो भूरी सिंह जो है वो यहाँ के शासक हुए। इनके द्वारा भूरी सिंह म्यूजियम 1908 में जो था वो बनवाया गया। और राजा राम सिंह हुए। राजा राम सिंह के बारे में अगर कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है तो आपने ध्यान रखना है कि इन्होंने जो था वो अपने विलेज में जो है एजुकेशन हो गया, फिजिकल एजुकेशन हो गया, इस चीज़ के ऊपर जो था वो इन्होंने बल जो था वो दिया था। इस चीज़ को इन्होंने आगे ले आगे जो है वो स्टार्ट करने की कोशिश की थी। इन्होंने एक पावर हाउस भी जो था वो यहाँ पर स्टार्ट किया था 1935 में। ये इनकी मृत्यु जो था वो हो गई थी। और अंतिम शासक जो है वो राजा लक्ष्मण सिंह जो है वो आते हैं यहाँ के। राजा लक्ष्मण सिंह यहाँ के अंतिम शासक हुए और पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को जो है वो चंबा की, चंबा क्या होता है HIMACHAL PRADESH में मिल जाता है, यहाँ पर इसका विलय हो जाता है। अगला सेक्शन क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं which section of Himachal Pradesh tenancy and land reform act 1972 provides for restrictions on transfer of land in favour of person who is not an agriculturist of the state. तो बोलते हैं कि HP tenancy and land reform act 1972 की कौन सी धारा एक ऐसे व्यक्ति जो HIMACHAL PRADESH का कृषक नहीं है के पक्ष में भूमि हस्तांतरण प्रतिबंधित प्रतिबंध जो है वो करती है। यानी कि हिमाचल का इंसान जो है ना, हिमाचल का जो कोई एग्रीकल्चरिस्ट है वो भूमि जो है वो ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। तो ये कौन सा सेक्शन जो है वो कहता है, ये सेक्शन 118 जो है वो कहता है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। सरकार चाहे तो सेक्शन 118 में थोड़ी सी ढील दे देती है कई बार, और आ, कुछ प्रॉफिटेबल नॉन प्रॉफिटेबल संस्थाएँ ऐसी होती हैं जिनको ज़मीन यहाँ पर दी जाती है लीज़ पर। और एक और बात आपने ध्यान रखनी है कि हिमाचल का क्यों इस तरह की जो है वो पॉलिसी लाई गई है, क्यों इस तरह का सेक्शन लाया गया है, ताकि हिमाचल के जो एग्री किसान हैं, एग्रीकल्चरिस्ट हैं, उनको जो है वो, वो जो है उनके फेवर में बातें रहें और वो उनके राइट्स जो हैं उनको प्रोटेक्ट किया जा सके, इसलिए जो है वो इस तरह की बात की जाती है। दो ही क्वेश्चन आप यहाँ से ध्यान रखेंगे, एक सेक्शन 118 ध्यान रखेंगे, दूसरा ध्यान रखेंगे HP tenancy and land reform act है ये 1972 का, तो ये 1972 भी इंपॉर्टेंट है, इसको लाइटली ना ना लें कि 1972 इंपॉर्टेंट नहीं है, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी जो है वो आपने ध्यान रखना है। तो ये दो पॉइंट यहाँ से हो गए, ज़्यादा कुछ जानने को है नहीं यहाँ से। अगला क्वेश्चन जो है देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है Baralacha La also known as Baralacha pass situated at the altitude of. तो देखो बारालाचा दर्रा है, अब दर्रों की जब भी बात की जाती है तो आपने ध्यान रखना है कि बारालाचा दर्रा जो है वो इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अलग अलग जगहों से आकर रोड भी जो है वो आपस में मिलते हैं। अब क्वेश्चन पूछने वाला यहाँ पर ये पूछ रहा है कि ये कितने एल्टीट्यूड पर जो है वो स्थित है। देखो एल्टीट्यूड कहीं पर आप कुछ पढ़ेंगे, कहीं पर कुछ पढ़ेंगे। एक साइनिंग बोर्ड जो है वो बारालाचा दर्रे में लगा हुआ है, उसके अकॉर्डिंग जो है मैं आपको एल्टीट्यूड बताता हूँ। ये है 4850 मीटर। मैंने यूट्यूब पर ही जो था वो इसका फ़ोटो भी जो था वो पोस्ट किया था, तो होपफुली अगर आपने वहाँ पर देखा होगा तब तो आप, आपको ठीक लग रहा होगा, आपको गलत नहीं लगेगा अभी। बारालाचा दर्रे की बात करते हैं कि बारालाचा दर्रे की क्या किस तरह से कहाँ पर ये स्थित है। तो बारालाचा दर्रा, बारालाचा दर्रा जो है यहाँ पर अलग अलग रोड जो है वो क्रॉस करते हैं, आकर मिलते हैं। झांसकर, लाहौल स्पीति, लाहौल के रोड जो है वो यहाँ पर आकर मिलते हैं, ये आपने ध्यान रखना है।
लाहौल स्पीति में ही जो है ये स्थित है, मनाली लेह रोड में जो है ये पड़ता है, ये भी आपने ध्यान रखना है। हिमाचल में इसकी हाइट क्या है ये भी आपको पता चल गया। हिमाचल में जो दर्रे हैं, अन्य दर्रे हैं, उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। जैसे कि तेम्पुला दर्रा हो गया, लाहौल स्पीति में स्थित है। इसके अलावा जो है वो हामटा दर्रा हो गया। हामटा दर्रा जो है वो कुल्लू स्पीति को आपस में जोड़ता है, इनके बीच में स्थित है। पीर पंजाल की पहाड़ियाँ कुल्लू और स्पीति, इनके बीच में जो है ये मुख्य रूप से स्थित है। दराती दर्रा हो गया, ये चंबा को जो है वो पांगी से जो है वो जोड़ता है। चंबा को पांगी के साथ जोड़ने वाले और भी दर्रे हैं, जैसे कि पादरी दर्रा हो गया, ये चंबा को जम्मू से जो है वो जोड़ता है। साच दर्रा हो गया, ये चंबा को जो है वो पांगी से जो है वो जोड़ता है। अब हम यहाँ से स्पेसिफिक रूप में बात करें तो यहाँ से हम बात कर सकते हैं लाहौल स्पीति के दर्रों की। लाहौल स्पीति में जो है वो कुंजुम दर्रा पड़ता है, तेम्पोला दर्रा पड़ता है, लालूनी दर्रा जो है वो यहाँ पर पड़ता है और मुलारी दर्रा जो है वो यहाँ पर पड़ता है। ये मुख्य रूप से दर्रे ध्यान रखने हैं आपने कि कहाँ कहाँ पर जो है वो पड़ते हैं। एक बार लाहौल स्पीति के दर्रे में फिर से रिवाइज करता हूँ ताकि आप अच्छे से जो है एक बार सुन लें। लाहौल स्पीति में कुंजुम दर्रा पड़ता है, लाहौल स्पीति में लालूनी दर्रा पड़ता है, लाहौल स्पीति में या फिर लाहौल में मुलारी दर्रा पड़ता है, टेम्पोला दर्रा जो है वो यहाँ पर पड़ता है। तो इन दर्रों को जो है वो ज़रूर ध्यान रखें। बारालाचा दर्रा तो आपने जान ही लिया, इसका एल्टीट्यूड भी जान लिया, तो ये अब आपका गलत नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं in which mountain range is Cholang peak. तो ये चौलांग पीक बोलते हैं कि कौन सी माउंटेन रेंज में जो है वो आती है, कौन सी पर्वत श्रृंखला में जो है वो आती है। अब देखो माउंटेन रेंज की बात हो रही है ना, तो एक बात मैं आपको यहाँ से क्लियर कर दूं कि माउंटेन रेंजेस में आपने ये बात ज़रूर ध्यान रखनी है कि हिमाचल में मुख्य रूप से कौन कौन सी माउंटेन रेंज पड़ती है। तो हिमाचल में पीर पंजाल की पहाड़ियाँ टच करती हैं, हिमाचल में शिवालिक की पहाड़ियाँ टच करती हैं, धौलाधार की पहाड़ियाँ टच करती हैं, झांसकर की पहाड़ियाँ टच करती हैं। तो धौलाधार की जो पहाड़ियाँ ना, यहाँ पर ये चौलांग पीक जो है वो पड़ती है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। चलो ठीक बात है कि धौलाधार की पहाड़ियों में पड़ती है। धौलाधार की जो पहाड़ियाँ हैं ना, इनको श्वेत पर्वत तो कहा ही जाता है, परंतु इनको मौलाक पर्वत के नाम से जाना जाता है। मौलाक पर्वत इनको कहा जाता है और शिवालिक की पहाड़ियों को जो है वो मैनाक पर्वत जो है वो कहा जाता है। शिवालिक की पहाड़ियाँ आउटर रेंज ऑफ हिमालय जो है वहाँ पर आती हैं, धौलाधार की पहाड़ियाँ इनर रेंज ऑफ हिमालय में जो है वो आती हैं। पीर पंजाल की जो पहाड़ियाँ हैं ना, ये मुख्य रूप से जो है वो चंबा क्षेत्र में जो है वो पड़ती हैं, चंबा रीजन को जो है ये टच करती हैं। झांसकर की पहाड़ियों की, झांसकर रेंज की अगर हम बात करते हैं तो ये ट्रांस हिमालय का एक पार्ट है और झांसकर जो है ये आपने ध्यान रखना है कि ये कंप्राइज करती है, झांसकर कंप्राइज करती है या फिर आप इस तरह से कह सकते हैं कि झांसकर जो है वो सेपरेट करती है स्पीति और किन्नौर को तिब्बत से जो है ये अलग करती है। चिल्ला चोटी हो गई आपकी, जो हाईएस्ट पीक है HIMACHAL PRADESH की, वो यहीं पर जो है वो आती है। तो मैनाक, मौलाक, पीर पंजाल, झांसकर, इन सभी के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने जान लिए। इनर, आउटर और ग्रेटर, ये जो झांसकर है ना ये ग्रेटर हिमालय में पड़ती है, ये भी आप ध्यान रखें। तो ये भी पता चल गया कि इनर हिमालय में कौन सी पड़ती है, आउटर हिमालय में कौन सी पड़ती है और ग्रेटर हिमालय में जो है वो इनमें से कौन सी पड़ती है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं in which of the following district least incidence of crime reported in 2021। तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH में 2021 का जो हमारे पास आंकड़ा अवेलेबल है उसके अनुसार सबसे कम अपराध पूछे गए हैं, सबसे कम अपराध की घटनाएं जो है वो कहाँ पर दर्ज की गई। देखो सबसे ज़्यादा अपराध कहीं पर अगर अगर रिपोर्ट किए जाते हैं तो पॉपुलेशन के हिसाब से तो आपको पता चल जाएगा कि कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की पॉपुलेशन ज़्यादा है तो अपराध भी ऑब्वियस ही बात है ज़्यादा होंगे। तो कांगड़ा में तो हाईएस्ट क्राइम जो है वो रिपोर्ट किए जाते हैं। लाहौल स्पीति में जो है वो सबसे कम जो है वो रिपोर्ट किए गए 2021 में, ऑप्शन बी सही आंसर है। एक एग्जाम में दो ये कांगड़ा का डाटा जो है वो पूछा जा चुका है, हिमाचल का शायद एलाइड का एग्जाम था या कोई और एग्जाम था, परंतु पूछा जा चुका है कि सबसे ज़्यादा क्राइम जो है वो कहाँ पर रिपोर्ट किए गए। तो ये कहाँ पर किए जाते हैं, किए गए हैं, ये सबसे कम जो है वो लाहौल स्पीति में, सबसे ज़्यादा जो है वो कांगड़ा में किए गए हैं। हम यहाँ से ना पॉपुलेशन रिवाइज कर लेते हैं डिस्ट्रिक्ट्स की कि किस डिस्ट्रिक्ट की जो है वो कितनी पॉपुलेशन है। हिमाचल प्रदेश में जो है वो कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, बारह ज़िले जो है वो हिमाचल प्रदेश में जो है वो मुख्य रूप से आते हैं। और बारह ज़िलों में अगर आप बात करेंगे पॉपुलेशन की, देखो हिमाचल की जो पॉपुलेशन है वो कितनी है, वो है sixty eight lakh sixty four thousand six hundred two. तो अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी एट लाख आपने जो है वो ध्यान रखनी है। अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो कहाँ की है, कांगड़ा की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है। अप्रॉक्सीमेटली मैं ही मैं बताता हूँ तो अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टीन लाख जो है वो यहाँ की पॉपुलेशन है। सबसे कम पॉपुलेशन जो है वो कहाँ की है, सबसे कम पॉपुलेशन जो है वो है आपके लाहौल स्पीति की, अप्रॉक्सीमेटली थर्टी वन थाउजेंड जो है वो यहाँ की पॉपुलेशन है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। और अगर हम बात करते हैं ऊना ज़िले की, तो ऊना ज़िले की पॉपुलेशन है five lakh twenty one thousand approximately. Solan district की है फाइव लाख एटी थाउजेंड और सिरमौर डिस्ट्रिक्ट की है फाइव लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। तो मैंने कितने ज़िले बताए आपको, पांच ज़िले मैंने बता दिए। ये पांच ही ज़िले हम याद रखते हैं। कौन कौन से ज़िले, एक तो हमने जान लिया यहाँ पर कांगड़ा ज़िला, एक हमने जान लिया लाहौल स्पीति ज़िला, एक हमने जान लिया हमने जान लिया ऊना ज़िला। ऊना ज़िला की जो पॉपुलेशन है वो five lakh twenty one thousand है अप्रॉक्सीमेटली। सोलन ज़िला हमने जाना, सोलन ज़िले की जो है वो फाइव लाख एटी थाउजेंड है और सिरमौर ज़िला हमने जान लिया यहाँ की फाइव लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड है। तो यही ज़िले हम जानते हैं, नहीं तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, बारह ज़िलों की याद रखना भी बहुत मुश्किल है। तो इतना सा याद रखेंगे ताकि एग्जाम में अगर पूछा जाए तो हेल्प मिल जाए। आगे क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following district of Himachal Pradesh has the smallest area. Population तो रिवाइज कर लिया, अब एरिया ही एरिया भी जो है वो साथ में ही रिवाइज हो जाएगा। अब यहाँ पर तो स्मॉलेस्ट एरिया अगर मैं आपसे ऐसे रैंडम वे में पूछता हूँ तो आप फटाफट से क्या आंसर कर देंगे सर, कर देंगे कि सबसे कम जो एरिया हिमाचल प्रदेश के किसी डिस्ट्रिक्ट का है तो वो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का है। हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट तो जी ऑप्शन में दिया ही नहीं गया है, तो हमीरपुर के बाद में जो सबसे कम है वो किसका है, हमीरपुर के बाद में जो सबसे कम है वो है किसका, बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट का। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट का है कितना, इसका एरिया है 1167 स्क्वायर किलोमीटर और ये पूरे हिमाचल का कितना परसेंट कवर करता है, ये पूरे हिमाचल का परसेंट जो है वो कवर करता है। ऑन दी अदर हैंड अगर हम बात करते हैं हमीरपुर ज़िले की ना, हमीरपुर ज़िले का है 1118 स्क्वायर किलोमीटर और ये पूरे हिमाचल का 2.01 परसेंट जो है वो कवर करता है। ये भी आपने ध्यान रखना है, 2.01 परसेंट जो है ये कवर करता है। और अगर हम बात करते हैं कि सबसे अधिक झील, अधिक एरिया जो है वो किसका है, सबसे अधिक एरिया है लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट का, ये है 13,841 स्क्वायर किलोमीटर जो कि पूरे हिमाचल का 24.86 परसेंट जो है वो कवर करता है। जैसे हमने पॉपुलेशन जानी ऊना, सोलन और सिरमौर की, वैसे ही हम एरिया जानते हैं ऊना, सोलन और सिरमौर का। ऊना का एरिया है 1540 स्क्वायर किलोमीटर जो कि पूरे हिमाचल का 2.77 परसेंट कवर करता है। और सोलन डिस्ट्रिक्ट का एरिया है 1936 स्क्वायर किलोमीटर जो कि पूरे हिमाचल का 3.48 परसेंट जो है वो कवर करता है। और सिरमौर डिस्ट्रिक्ट का जो एरिया है वो है 2825 स्क्वायर किलोमीटर जो कि पूरे हिमाचल का 5.07 परसेंट जो है वो कवर करता है। तो ये आपने पांच ज़िले और इनकी पॉपुलेशन जो है वो ध्यान रखनी है ताकि एग्ज़ाम में अगर आपसे कुछ यहाँ से पूछा जाए तो एग्ज़ाम में आपको हेल्प मिल सके। पांच ज़िले, पांच ज़िलों की पॉपुलेशन हमने जान ली, highest population, highest area, lowest population, lowest area जो है, ये सारे पॉइंट हमने यहाँ पर कवर कर लिए। पिछले कल तो मैंने TELEGRAM पर भी आपको क्विज प्रोवाइड करवाया था, तो होपफुली जो क्वेश्चन आपने उससे पिछले कल पढ़े होंगे वो वहाँ पर प्रैक्टिस कर लिए होंगे। आज जो क्वेश्चन पढ़ेंगे वो भी डेफिनेटली आप प्रैक्टिस कर पाएंगे TELEGRAM पर ही। उससे पहले एक क्वेश्चन जो है वो प्रैक्टिस कीजिए और इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो कमेंट करके बताइए। क्वेश्चन है हु फाउंडेड द कुठार रियासत। ये जो कुठार रियासत है इसकी स्थापना जो था वो किसके द्वारा की गई थी। पिछले कल ही हमने जाना था कुठार रियासत के बारे में, हमने और भी जाना था और, और भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हमने यहाँ से जाने थे। कमेंट करके जो है वो जल्दी से बता दीजिए, आपका एक रिवीजन हो जाएगा। देखिए अगर सक्सेस की बात करें ना तो सक्सेस एक रात में नहीं मिलती या फिर एक महीना पढ़कर नहीं मिलती। जो लोग काफ़ी टाइम से जो है वो जुड़े हुए हैं उनको पता है कि बूंद बूंद से ही जो है ये घड़ा भरता है और एग्ज़ाम में जो है यही घड़ा जो है वो प्यास को बुझाता है और एग्ज़ाम जो है वो आपका यहाँ से सफल होता है। आपको डेफिनेटली जो है वो एक अच्छा रैंक मिलने में यहाँ से हेल्प मिलती है। तो इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। TELEGRAM पर ज़रूर ज्वाइन करना, अभी तक नहीं किया है, at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, TELEGRAM चैनल भी मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.